Chandigarh mayor चुनाव में BJP को अप्रत्याशित जीत मिली और Indi Garhbandhan के साथ खेला हो गया। Kejriwal कभी जिस Congress को भ्रष्ट बताते थे, उसी Congress के साथ गठबंधन कर Aam Admi Party के नेता ओवर कॉन्फिडेंस में ताल ठोक रहे थे कि उन्हें कोई हरा ही नहीं सकता। लेकिन BJP ने अकेले ही Congress और Aam Admi Party को धूल चटा दी और Indi Garhbandhan अपना पहला ही चुनाव हार गया, जिसके बाद Aam Admi Party से लेकर Congress के नेता तक बौखलाए घूम रहे हैं। Aam Admi Party के नेता कह रहे हैं कि BJP ने हमारे साथ धोखा किया, ये लोकतंत्र की हत्या है, हम कोर्ट जाएंगे। लेकिन दोस्तों, राजनीति नाम ही है हारी बाजी को पलट देने का, जो BJP ने किया। अब Aam Admi Party और Congress ओवर कॉन्फिडेंस में चुनाव हार गए तो इसमें कोई क्या ही कर सकता है। लेकिन जब हार ही गए तो चुनाव की प्रक्रिया को ही गलत ठहराने लग गए, जैसा कि वो हर चुनाव के हारने के बाद करते हैं। लेकिन Aam Admi Party और Congress के दावों की पोल खोल दी चंडीगढ़ मेयर चुनाव के पीठासीन अधिकारी ने, जिनका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। पीठासीन अधिकारी का वीडियो शेयर कर Aam Admi Party के नेता ये दावा कर रहे हैं कि देखिए कैसे पीठासीन अधिकारी ने बेईमानी की। लेकिन अब उस पीठासीन अधिकारी Anil Masih ने Aam Admi Party और Congress को लेकर चौंकाने वाला खुलासा किया, जिससे सब हैरान हैं। क्या है खुलासा, बताते हैं आपको। चंडीगढ़ मेयर चुनाव हारने के बाद Aam Admi Party ने पीठासीन अधिकारी Anil Masih पर गड़बड़ी करने का आरोप लगाया है। लेकिन अपने ऊपर लगे आरोपों पर पीठासीन अधिकारी Anil Masih ने पलटवार कर Aam Admi Party और Congress पर जबरदस्त हमला बोला। उन्होंने अपना बयान जारी किया। Anil Masih ने न्यूज एजेंसी एएनआई से कहा कि चुनाव में कुल 36 वोट पड़े हैं। जब मतपत्र जारी किए जा रहे थे तो Aam Admi Party और Congress पार्षदों ने लगभग 11 मतपत्र बदलने को कहा। उन्होंने कहा कि कागजात पर धब्बे और निशान हैं, इसीलिए इन्हें बदलवा दीजिए। वहीं मैंने उनके अनुरोध का सम्मान भी किया और विचाराधीन मतपत्रों को एक तरफ रख दिया और उन्हें नए मतपत्र जारी कर दिए। मसीह ने बताया कि बाद में जब वोटों की गिनती पूरी हुई तो परिणाम घोषित होने जा रहा था। BJP उम्मीदवार मनोज सोनकर को 16 वोट मिले और Aam Admi Party उम्मीदवार कुलदीप को 12 वोट मिले। बाकी के 8 वोट अवैध थे। अनिल ने कहा, मैंने Aam Admi Party Congress उम्मीदवार के पोलिंग एजेंट से बैलेट पेपर की जांच करने के लिए कहा, लेकिन ऐसा करने के बजाय Aam Admi Party और कुछ Congress पार्षद प्रक्रिया को बाधित करने के लिए मेज पर कूद पड़े, मतपत्रों पर कब्जा कर लिया और उन्हें फाड़ दिया। Aam Admi Party और Congress ने चुनावी प्रक्रिया को पटरी से उतारने की साजिश रची। चंडीगढ़ मेयर चुनाव के लिए नियुक्त पीठासीन अधिकारी Anil Masih ने यह भी कहा है कि Aam Admi Party और Congress के नेताओं को आरोप लगाने का अधिकार है, जांच से साफ हो जाएगा कि कौन गलत है कौन सही, लेकिन उन्होंने जो किया वो लोकतंत्र की हत्या और चुनाव प्रक्रिया को हाईजैक करने का षड्यंत्र है। तो देखा आपने कैसे Anil Masih ने Aam Admi Party और Congress को लेकर खुलासा किया है और अपनी हार देख उन्होंने बैलेट पेपर पर कब्जा करने की कोशिश की थी। वहीं इससे पहले Arvind Kejriwal ने एक वीडियो जारी कर BJP पर गंभीर आरोप लगाए थे। Kejriwal ने कहा था कि आज मेयर के चुनाव में तो ये लोग रंगे हाथों पकड़े गए, ये वीडियो सामने आ गया है। अभी तक देश में न जाने कितने चुनावों में इन्होंने इस किस्म के फर्जीवाड़े किए होंगे, न जाने कितने चुनाव इस तरह बेईमानी से जीते होंगे।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।